सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि आप लगातार तीन महीनों से Diksha App में ऑनलाइन शैक्षिक प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं और आपने कई सारे सर्टिफिकेट प्राप्त कर लिए हैं। अब उन सर्टिफिकेट को आपको कैसे Diksha App में Verify करना है और कैसे आप अपने सर्टिफिकेट का नंबर जान सकते हो, उसको आज हम इस वीडियो के माध्यम से यहाँ पे सीखेंगे। तो सबसे बड़ी समस्या ये आती कि जो हमारा Diksha App है, जैसे मैं यहाँ पे खोल लेता हूँ, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं Diksha App में ये ये जो गोला यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये हमारा स्कैनर है, ये हमारा स्कैनर है और इससे हमें अपने सर्टिफिकेट को स्कैन करना होगा। लेकिन एक समस्या यहाँ आती है कि सर्टिफिकेट हमारा अपने ही फ़ोन पर सेव है, तो सर्टिफिकेट अपने फ़ोन पे सेव होने के कारण हम उसको अपने ही Diksha App से स्कैन नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम सबसे पहले अपने सर्टिफिकेट को दूसरे के मोबाइल में जाकर हमें उसको व्हाट्सएप के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से भेजना पड़ेगा, वहाँ जाके हम उसको स्कैन कर सकते हैं। और एक दूसरा और कारण है कि आप सर्टिफिकेट का प्रिंट आउट निकालिए फिर उसको स्कैन करिए। और एक और मेथड है जिसमें आप अपना कंप्यूटर या आप, आपका जो लैपटॉप होता है उसमें दीक्षा आईडी को खोलिए और वहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करके उसका जो कोड होता है वहाँ पे QR कोड, उसको स्कैन करिए, तो उससे आप अपने सर्टिफिकेट को स्कैन कर पाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे मोबाइल में सर्टिफिकेट सेव है, इसको मैं पहले जूम कर लेता हूँ। आप देख रहे हैं जूम मैंने यहाँ पे किया है, तो यहाँ पर जो नंबर है वो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो हमारा नंबर है, ये जो हमारा QR कोड है इसके नीचे यहाँ पे नंबर दिया है जो छः डिजिट का नंबर है। तो जब भी आप स्कैन करें उससे पहले ये नंबर आप किसी कॉपी में नोट करके रख लें, ताकि आपको उस समय इसकी आवश्यकता होगी जब आपसे ये नंबर मांगा जाएगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारा Diksha App का स्कैनर कोड है उससे हम कैसे स्कैन करेंगे अपना सर्टिफिकेट। तो स्कैनर मैंने बताया था कहाँ पे, ये हमारा बीचों बीच में स्कैनर है और इस स्कैनर को जब हम स्कैन करेंगे अपने सर्टिफिकेट का जो QR कोड को, तो एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि QR कोड में हमारा जो छः अंक का डिजिट है उसको हमें पहले कहीं पे नोट करके रखना है, वही हमारा सर्टिफिकेट नंबर है। तो हम क्या करेंगे, अब जैसे स्कैन करते हैं हम इसको अपने सर्टिफिकेट को, तो इस समय मैंने अपने लैपटॉप में अपनी दीक्षा आईडी खोल ली क्योंकि इस समय मेरे पास दूसरा मोबाइल उपलब्ध नहीं है। तो यहाँ पर मैं अपना सर्टिफिकेट को ओपन कर लूँगा और यहाँ से मैं जो QR कोड है उसको स्कैन करूँगा। तो आप देखेंगे जैसे ही मैंने अपना सर्टिफिकेट खोला और अब मैं इस सर्टिफिकेट में आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरा QR कोड है, इसको जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब ये बोल रहा है, यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पर कि जो हमारा ये वाला कोड, यहाँ पे हमें क्या डालना है, अपना छः अंकों का सर्टिफिकेट का जो हमारा कोड है उसको डालना है, जिससे हम उसको Verify कर सकें। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे कोड। जैसे मेरे सर्टिफिकेट का कोड है टी नाइन आर, उसके बाद आपका सिक्स, उसके बाद है क्यू और उसके बाद है थ्री। जैसे मैंने इसको क्लिक किया, अब यहाँ पे Verify आ रहा है। तो जैसे मैंने इसे क्लिक किया, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आ, मेरा नाम आ गया, यहाँ पे मेरा नाम, और ये मेरा सर्टिफिकेट Verify हो गया। तो ये कोई कठिन कार्य नहीं, बहुत ही आसान है। तो आप इस वीडियो का उपयोग करके आप अपने सर्टिफिकेट को Verify करिए। तब तक आप अपना कोर्स करते रहिए और आगे वाले वीडियो में कोई भी नई जानकारी आएगी उसको लेके हम आपके पास नया वीडियो लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।